Nothing के साइट से क्या हो रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं Home Screen में जाके Widgets में अगर जाता हूँ Settings Widget में Set करता हूँ इधर पे एक Widget था जो कि हम लोगों का Always On Display को Determine करता था और On Off कर सकता था लेकिन Old जो Widget था उसको Remove कर दिया गया है वो Widget अभी नहीं है पहले Widget अविलेबल था लेकिन बहुत सरे Bugs था क्योंकि Always On Display अन ओफ नहीं हो रहा था और Nothing का जो नया strategy है उसमें अगर Bugs अगर fix करने में problem होगा तो फीचर को ही रिमूफ कर देता है जो मैं देख रहा हूँ क्योंकि पहले ChatGPT Widget था वह भी रिमूफ कर दिया और भी Always On Display भी रिमूफ हो गया Nothing phone से तो definitely Nothing के तरब से कुछ ना कुछ तो चल रहा है और आप भी अगर quick settings में जागे Widget सेट करते जाओ अगर आपके phone में Always On Display का Widget नहीं आ रहा है तो उसके मतलब समझ रहना कि Nothing ने पुरद पर्मनेंटली इसको रिमूफ कर दिया है और definitely यह अभी नहीं आएगा क्योंकि उसमें bugs हो रहा था जो widgets काम कर रहा है वो actually already available है लेकिन Always On Display और ChatGPT Widget को definitely Nothing ने रिलीज कर दिया है secretly और यह वालाफ widget अभी आपका phone में Absolutely नहीं आए